कि चावन प्रास यहां पर जो अपना एक्क्विबेंट हो जो हमें नॉर्मली यूज करेंगे उसके लिए एक्क्विबेंट हमारा वाइड माउथ स्टेले स्टील वेसल्स मीज हम यहां पर इसका इसका इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें इसमें अपना कि डिकॉक्षिन यानि कि हमें इसमें अपना क्वाथ प्रिपेर करना है क्वाथ किसलिए प्रिपेर करना है क्वाथ में ही हम चास्नी बनाते हैं तो इसलिए हम उसके लिए बड़ा वेसल्स की जरूबत है इसलिए एक्क्विबेंट में एक क्यूपित में अपना वाइद माउथ स्टेल स्टील वेसल रिखरेमेंट उस में हम डिकॉक्षं बनाएंगे और डिकॉक्षं के बाद ही हम चास्ट्नी का निरमाण करते हैं स्टॉंगा स्पैच्छुला होना चाहिए ओकि डार्विय्ज से हम बोलते हैं स्ट्रंग स्पाचुला हम जब डिकॉक्षन जब चास्ति बनाएंगे तो उसको राउंड करने के लिए उसको घुमाने के लिए तो हम स्पाचुला का यूज करते हैं सीव और फाइन क्लोथ कितने इसमें तो हमारा गोला जो रहता है आवला से फिषोटि बनाते हैं आवला से आवला बनाते हैं आवल्र 安श eric ावदल्र बनाने के लिए हमें एक शाध के नहीं बीसमताों क्यों च्राइप स्पाइबर साइस पलप बनाने के लिए हमуска प्रोसईजर से हम जाते थैस का मैं ने में बताः है ते महाँ पर इस्तिमाल करते हैं एक फाइन क्लोथ का इस्तमाल करते हैं जिसमें बारिक बारिक पाउडर रहते हैं हम पाउडर मींज एक शीव यानि की जाली टाइप के एक स्ट्रक्चर रहती है उसमें हम जो हमारा जो आवला रहता है उसको हम उसको रब करते हैं रब करने से क्या होता है वो एक साइट में अप तो या फिर ग्यास यह तो नॉर्मली नो नीट टू एक्स्प्रेंट ओके अब यहां में प्रिपरेटरी मटेरियल क्या के रिक्वार्मेंट है में ड्रग अभी बनाने से पहले यह सब हमें हमारे पास होना जरूरी होता है तो में ड्रग यानि कि जिसका हमें मतलब इसलिए चाहिए दिकॉक्ष्ण में ही हम चासनी बनाएंगे और जो अपना जैसे 54 प्रास अवले जो हमें बनाना है तो स्रिप आमला से चांप्रास बनता नहीं क्योंकि आमला से 54 नहीं बनता क्योंकि उसमें हर्बल ड्रक्स की रिक्वार्मेंट होती है हर्बल विताओड के requirement without herbal drugs के adding के बाउच एडिंग से हम जो हमारे जो therapeutic जो gain होते हैं चौनप्रास के वह हम नहीं ले सकते हैं तो हम main drug यानि की जो हमारे जो total 38 46 तोटल herbal drugs की requirement होती है चौनप्रास के लिए तो वह यहां पर require होता है उसी decoction में उसी चास्नी में हम अपने pulp पिस्टी को डालते हैं यह detail में हम further slide में देखेंगे तो main drug की requirement होती है क्योंकि हम इसे decoction बनाते हैं और decoction से हम चास्नी बनाते हैं इसलिए main drug पहले हमें collect करके रखना है suiting agent means suiting agent चास्नी होनाने कि आपको शक्कर के requirement होती है तो यानिकि sheeting agent requirement है शक्कर ले सकते हो अप आप good ले सकते हो अगर गुट ले thôi चिए नए अभेशन्धी रहता है और जो नवा गुड जो होता है वह अभेशन्धी कारक होता है अभीशंदी क्या होता है यानि कि जो आपके जो ब्लड वेसल रहते हैं जो इंटर्नली वह पर एक लेपन स्टाट होता है महाँ पर internal जो लुमन रहता है ब्लड फ्लो का वह कम हो जाता है वह कि वहाँ पर जो बखलand fat material या was some something brand कि ओर नीज़ नवा गुड़ जो लेते हैं नया गुड़ जो लेते हैं वो में पर नहीं है चिपक से लुमें नहीं नहीं लेना है फुले ईंल सकते हैं हमने जो अपना ना इत्व प्रीप proset तो गोग्रिय्ट में काउग ही हम नॉर्मली यूज करते है यह कि यूज करते हैं इसका क्या यूज होता है यह मैं फर्धर बताऊंगा यूज जो कि व्यादी में इसको ठीक करना है उसके लिए हमें प्रक्षिव द्रवे यूजिज क्या गया है पिपली, वंसलोचन, एला, पत्र, नागे केशवर, टुक, तो यह सब जो प्रक्षिप द्रवे का जो एड किया गया है, इसके अंदर essential oils रहते हैं, वो essential oils हमारे bodies के अंदर, बहुत सारे therapeutic properties को, बहुत सारे therapeutic properties में help पड़ते हैं, तो that is नहीं मतलब flavoring agent यानि प्रक्षिप liquid media used नहीं है, तो हम decoction नहीं बना सकते हैं, यानि क्वात नहीं बना सकते हैं, तो liquid media भी होना जरूरी होता है, okay, it is a part of our अवले also, क्या-क्या चौनप्रास के अवले के अंदर चाहिए, first of all आमला जो हमने आमला जितने लेना है, शास्त्र उप्त अगर हम बना रहे हैं, यान इस में mention किया गया कि हमें 500 quantity, यानि कि 500 आमला at least होना चाहिए, उसके अंदर, okay, और जो water जो हम use कर रहे हैं, decoction बनाने के लिए, वो एक द्रोन होना चाहिए, एक द्रोन मतलब 12 and a half liter, यानि 12 लिटर, नॉर्मली इतना जल होना चाहिए, okay, और सिजमोलन की तिले का तेल, यूज किया था, लेकिन शारंगदर ने तिल का तेल यूज नहीं किया था, वहाँ पर उन्होंने बोला था कि इस Rancidity यानि की एक दुरगंदेता डेवलोप हो सकती है, उस चोण प्रस में, इसलिए उन्होंने तिल का तेल मना किया था, यानि कि तिल तेल जो होता है, यह सर याड ऑडर की वहाँ पर एक निर्माण हो सकते हैं जब हम इसके जो डियूरिबिलिटी जो रहती है वह वन येर टू येर रहता है ऐसा लेकिन जब तेल के तेल से जो हम अवलेह बनाते हैं यानि कि उसकी जो टाइम स्पान है खराब होने के जो उसके जो लक्षन जो जोड़ने ऐसा शारंगदर बोलते हैं लेकिन चरक ने तिलका तेल अपने चामनपरास अंवले बनाते हैं यूस किया था तो तिलका तेल ने वह तो गी भी लते दो तो ऑनों नहीं पता था दोनों सजेस्ट किया था कि दो तोनों ले सकते हैं सुगर हमें 5 यानिकिदेट याने की approximately 50 पल एक पल 48 ग्राम तो यह मुल्टिप्लाइब विट यूर ओन डट 50 इंटू 48 हाउ मच इस डाट ओके सुगर हमने के बाद घी लेना है तो यहां पे इस ने द्रवे जो हमने बताया है तिल तेल में ने बोला उसके बाद घी भी में बोल रहा हूं तो लेकिन चरक ने बोला है कि हम season oil लेनी की जो हमारा तिल का तेल होता है या फिर जो हम गोगरित याने की काओ घी यूज़ कर रहे हैं डोने में से कोई भी यूज़ ख़र सकते ऐसा चरग में लेकिन चारख दार ऐसा नहीं बोलते है वो बोलते हैं ऑबकर हम घी लेना है कि मधु मधु यह उसके प्रेजरवेशन बनाने के अम जो पर बंग जाता है इसको क मेंने बदाथ कि सीव के उपर हम उसको घिसते यह रभ करते हैं गिसने के बाद जो इसको आमला पलप बनने के बाद उसको हम क्या करते हैं crime कि जैंसे새 घ्म पर घ्मेया में इसको को हम डालते हैं उसके बाद हम उसको मिक्शयर को चलाते रहते हैं उसके बाद हम क्या बोलते हैं उसको जो रेडिया रहती हुँ लेट ने परसेजर फो데 अँपका the procedure में कि हमें आमला चाहИए ओके हम्यान लेने के बाद यहाँ जुन के बाद मेस्ट 17S 14 कितने मुझे drug चाहीए तो यहां पर total 36 की drug की मेनी की बात किए लेकिन यहां पर सम प्रक्षव दरवे और not mentioned here such as एला यहां पर प्रक्षव दरवे यहां पर mention किया गया है पिपली mention किया गया है नागे-केशर इस देर नागे-केशर इस नॉट यह तो ऐसे तोटल मिलाकर कुल टोटल 48 या फिर 46 तोटल कुछ ड्रक्स के नंबर आते हैं जो चौन प्रास में यूस्फूल रहते हैं इतना चाहिए हैं तो यह जो हर्बल ड्रक्स यहां पर बताए गए हैं इनका पहले आपको डिकॉक्शन बनाने के लिए एक बहुत ही बड़े वेसल्स हैं लिए राटी करने के बाद हमें क्यों क्या रहते हैं बहुत बड़े वेसल्स घनला रणी लेना पानी लेना यान अगर मैंने एक जो मेरा 36 यानि 46 में जो ड्रग यूज कर रहा हूं या फिर 38 में जो ड्रग यूज कर रहा हूं अगर समझे कि मेरा 36 ड्रग अगर मैं एक एक को एक ग्राम मानता हूं यानि 36 ग्राम तो उसका 16 जितना आता है उतना मुझे पानी यूज करना यानि water use करना है decoction प्रिपेर करने के लिए तो एक बहुत बड़े normal level language में हम बोल सकते कि भांडा लेना है यानि कि एक बहुत बड़ा vessel लेना है उसमें उतना पानी डालना है उसके बाद पानी डालने के बाद ये कितना लेना इसा 48-48 ग्राम बोला है ओगे तो 48 का 16 गुना उतना पानी लेना है पानी लेने के बाद 48 का सोना गुना मतलब कैसे 48 जितना है into 48 and into 16 जितना water राता उतना water लेना है उन सभी जो छोड़ छोड़े particle जो इंदर के थुरू किया गया है उसके बाद उसको डालना है डालने के बाद क्या करना है एक रात तक उसको रख देना है रात तक रख देने के बाद जो उसके जो extractive रहते हैं उस ड्रक्स के उस पानी के अंदर उसके extractive आ जाते है उसके extractive आने के बाद क्या करना रहता है उसको अभी extractive आ गया है उसके बाद हम क्या करते है उसको पुटली बानते किसका पुटली बानते है आमला का क्योंकि आमला का हमें उबालना है अब यहाँ पे दो तरीके हो सकते है या तो आप decoction को अलग प्रिपेर करो आमला को अलग हो बालो लेकिन शास्त्रवक्त में जैसा बता जा रहा है वैसे मैं आपको बता रहा हूँ हम यहाँ पे आमला को decoction बनाने के लिए जो water यूश क्या गया है decoction बनाने के लिए जो herbal drugs और water का जो सम मिश्चन करके जो हमने रात भर रखा हुआ है उसी को अगले सुबे निकालते हैं और उसी में एक पोटली बानते हैं पोटली बानती मिस एक छोटे से कपड़े के अंदर एक खलका सा गोला टाइप का structure बना गया मैंने दिखा है नेक्स फोटो में ओके देख लेते हैं यह दो कि मैंने बता है कि पोटली बाइदा हुआ है मैंने रात बर इस डिकॉक्षन को मैंने रखा था डिकॉक्षन रखने के बाद उस पोटली को मुझे डारेक्टली डिप करना है उस डिकॉक्षन बना हुआ नहीं है यह रात बर जो मैंने डिकॉक्षन क करने के बाद यह रहता है कि हमाएं जो डिकॉप्षन के लिए जितना पानी यूस किया गया है तो यह आपको मालूम होना चाहिए कि आवला हमारा कब उबल जागा कब नहीं उबलेगा तो जैसे आपको पता चलता है कि हमारा आवला उबल गया है हमें आवला को निकाल लेना है और जो decoction जो हमने लिया है उसको further heating करेंगे further heating कब तक करेंगे till it not reaches to 180 अगर जब तक वो 180 reduce नहीं होता है तब तक हमें उसको reduce करना है कि फर्स्ट जो अपने फ्रेश आवला जो हमने लिया इसको पहले धोना है हमें उसकी पोटली बनाना है and small small pieces of द्रवे place in a prescribed quantity of water for a day for a night नाव पोटली डिप ने अबो मेंचेंड वाटर पोटली जो हमने लिया है उसको डिप करना है जो रात बर जो पानी मेंने रखा था उसके ने डिप करना है अब वो डिप किये वे आवला को और जो पानी है इन सभी को मिरको मंदक नहीं सब्कानी यानि आवित के यानी कि उसको फ्लो देना हो टीक सपानी है तो अधिन मेंटको पोट्री करने के वाध में प्होंटर में अंट डीमौल अब प को या पर यहा हमारा यह इसे उबले जाता है अबलने के बाद यह इसको ठोड़ा सव़ोवन चाता है और उसके बाद हम इसका निश्कुलिकरन करते हैं इसके बीजों को अलग करते हैं इस प्रोसिज्जर को जो इसका प्रोसिजर करने के बाद आमला को स्ट्रक्चर है एसको सिव बोलते है यह कि एक में यह स्ट्क्चर रहता है इसके ऑपडाइब przeci वेडियो चलिन दीजिए क्या उवापको दिखें की आथ ऑपे आम्ला पल्प रिडी होता है अ की रिँवें और भी आगो गीस रहे हैं इसके नीचे हल्का सा एक पल्प इस रिणी हो जाता है आप के रिमूव हो जाता है यानि अल्टिमेटली जो हमारे थोट में जो इरिटेंड कॉस करेगा इरिटेंड इंड्यूस करेगा वो रिमूव यह देखें इसी को में इसी की में बात कर रहा हूं इसी को हम आमला पल्प बोलते हैं इसी को हम आमला पल्प बोलते हैं आमला पल्प ह हमारा रिडियो यहां प्रपिरन करने के बाद प्रपिरन क्या होता है के नियुक्य होता है जो हमारे अंगिस्ते हैं यानि रभ करते हैं कि वहहीं यहां पर लिखाव ख़ंगे डीकॉच्शं तिल इन टॉ। फोलिटर फोलिटर डीकष हो चुना प्लेगिके skate के बाद हमें उसको जो वाटर जो हम जितना हमने लिया उसको वनेट तो रिडियूस करना है लेकिन वनेट तो रिडियूस के दर्मियान हमारा जो आमला है वो पक जाता है उसको हम ले लेते हैं लेकिन हमें कंटेनू उसको हीट करना है जो वाटर हमने लिया है तो रेडियूस इस प्रिवेंटिव मेजर और प्रिवेंट एनी थ्रोट इन इरिटेशन ओके वह इरिटेशन से बचाता है इसलिए हम उसको रभिंग करते हैं आमला पल्प निकालते हैं एंड शॉफ्ट फॉर्म ओफ आमला यहां पर यह गलत लिखा हुआ है यहां पर पिस्टी नहीं यहां पर आमला पॉजप आएगा ओगे वह यहां पर लिखावा यह देखिए नशॉपन ब्रांप केसे बनेगा वो उसकी में बात कर रहा हूं यहां पर मैंने बड़ा सा कडाई लिया है उसके अंदर मैंने भीड़ा चला हूए घीर डालने के बाद यहां पर नेक्स पॉस एबस को चलाते रहना है तो यह चलाते क्यों है कि जो आमला इंदर जो मॉस्टर कंटेंटे तो चला जाता है फिर आमला छ खुदी अपने आप घी वह बाहर निकालता है तो इसमें क्या रहता है कि जितना हमें घी यूस के रहते हैं वह बहुत ही जली शुक करता है लेकिन थोड़े दिर के बाद वह गी को खुदी अल्टिमेटली बाहर निकालता है क्यों निकालता है क्योंकि अब इसका पियुक्व बन चुका है वह ऐस będzie कर रहा है तो काव घी और तिल तेल इस पॉर इन थीक विस्टिल में नहीं पता है उसके बाद आमला पिस्टी इस केरफुली आड़ेट इन काव घी एन आमला पिस्टी स्लोली फ्राइड उके उसको फ्राइड करना है घी तिल नॉट इड लूजस ओल इस मौशर कंटेंट वेन घी स्ट इस प्राइड इस नॉटिंग बड़ अमला पल पर जो मैंने लिया था अगर उसमें से अगर वह घी निकलना स्टार्ट करता है तो इससे समझना चाहिए कि पिस्टी हमारी डिडियो यहां पर भी पिस्टी लिखावा लेकिन यहां पर आमला पल पाएगा ओके इंडिकेटि बनानी है चासनी किसे बनानी है उसमें हम शक्कर एड़ करते हैं जो वनेट तो रहता है वनेट जो हमने जो वाटर बचा हुआ है उसके अंदर फर्दर हम शक्कर एड़ करते हैं उससे चासनी उसकी बनती है ओके चासनी बनने के बाद यह देखें further procedure मैंने लिखाए कि प्रिपेर सुगर शिरप बाइडिंग सुगर इन मेड डिकॉक्षन जो वनेट रिडियूस किया था उसके अंदर हमें शुगर एड करना है और शुगर एड करने के बाद हमें जो बनता है वो सुगर शिरप बन जाता है यानि कि अभी वो चासनी बन गई है चक कंदिंस्टेंसी और शुगर शिरप बिफॉर आडिंग आमला पिष्टी जो मैंने अवले बना कि कोई भी ठीक कंदिंस्टेंसी बना है रेडी बना है प्याथि करेक्ट है कि निए उसको चेक करने के लिए हम उसके ड्रॉप पाट सुगर सिरप को हलका सुगर सिरप लेगे हमें पानी किदर डिप करना है अगर सिंग हो जाता है यानि कि अवर सुगर सिरप इस रेडी इफ ड्रॉप वही लिखा हुआ है ओके नाव एड होट सिरप इन होट अमला पिस्टी और वाइसे वर्षा स्लोली तो यहां पर वाइस जो बनता है उसको पिस्टी बोलते हैं ओके पिस्टी बनने के बाग अभी इसी पिस्टी में कुछ लोग सुगर सिरप को आड़ करते हैं या फिर कुछ लोग ऐसे रहते कि सुगर सिरप जो बन गया है इसमें आमला पिस्टी को आड़ करते हैं तो देरा टू वे जो हमारा प्रास बनाने का है कि नाव होट और सिरफ इन होट आमला पिस्टी और वाईसर वर्था वह यहां पर लिखा हुआ है अब किसी भी तरीके से कर सकते हैं कि मिक्स त्रू-लइ और म्रशी वह लिखा वा यहाँ यहां बग्स यह पूर्थे के अंदर के अंदर शुगर्शिरप नर की यहांने कि यहां ड़नने के बाद उसको मिलाते हैं तो अभी यह हमारा अवले है कि टौटली 50-60 पसान हमारा बंच चुका है लेकिन अभी 40 पसन रिमेनिंगे इसमें कुछ काम बाकी है वह क्या है वह काम प्रक्षिब द्रवयों का काम है प्रक्षिब द्रवय क्या होते हैं यह additive होते हैं additive means flavoring agent होते हैं flavoring agent का डानला जरूरी की होता है क्योंकि इसमें essential oils रहते हैं जो therapeutic property इसके अंदर नहीं होती है वो induce हो जाते है या फिर जो रहते हैं उसमें एक high attitude दिखता है means that is altitude दिखता है altitude means एक जो therapeutic property यानि की जो drug के अंदर जो रहती है वो अपना catalytic reaction fast करने के लिए उनका प्रक्षिव द्रव का add करना जरूरी होता है तो यह देखे प्रक्षिव द्रव के अंदर मधू आता है कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कुछ नहीं बोलते हैं लेकिन शास्तरुक्त जैसा बता है वह में बता रहा हूं और नॉर्मली प्रक्षिव द्रव कोः जब बात कynnIB कि हड़ों के प्रक्षिव द्रव द्रवु द्रक्षिंड के अंदर कुछ लोग कंसीडरल नहीं करते हैं कि क्वाँक्त धॢैंगि एक पल 48 ग्राम तो वंचलोचन मींज यह रहता है कि बाम्बू का जो फीमेल बाम्बू का जो ट्री रहता है उसके अंदर से एक हलका सा निर्यास लाइक श्रक्चर एक ऊजिंग आउट होता है तो उसको वंचलोचन बोलते हैं वंच मींज हता है बाम्बू का पेड यानि कि बाम्बू का ट्री पिपली यू नो पिपली मींज तड़ें पाइपल लॉंगं से हम बोलते हैं यह पिपली वंचलोचन यह सब क्या है मैं मिश्रक गण में मैंने बाद आया यू कैन सी दाट वीडियो एक एक पल चतुर जात चतुर जात के अंदर चार ठींस आते हैं एक एक पल पत्र पत्र यान GO और ब्राइड किए यह घुला करू देस के निचंह इनो में प्रक्ठिव दर्वें होता है। यहां पर में जो अमारे बन गया था उसके अंदर मेंने के शूमिटी है सॉरी जौना का वंचलोचन आए मुआल यहां नग्ट करते हूँ दिखा लेकिन यहां पर आपको सब्सक्राइब करें जो इंधिर हो यह पर दिख रहा है उसके बाद यह देखिए नेक्स कि यहां पर पिपली डाला जा रहा है इसका नेक्स प्रसिजर यह रहता है कि कि हमें उसमें मजू डालना रहते हैं तो जो प्रक्षव द्रव जो हम एड़ करते हैं चास्नी डालने के बाद हम क्या करते हैं चासनी डालने के बाद हमेरा पिस्टी के उपर से जो हम चासनी डालते हैं तो उसके बाद हम उसको तो हीट करते हैंFire मतलब तोड़ा था थिक कंदिस्टेंसी के बाद हम कि यह ik फुल टोड़ा कुल यानिके थंडा करने के लिए थोड़े दिर उसको एसड़ रखते हैं मैं उसके बाद उपर से प्रक्षव दुर डालते हैं वो अर थोड़ा कूल हो जाता है यानि कि फुलनी अभी ऑप Somewhere Somewhere yamuk फुल्ड हो चुका है यानि ठंडा ऊंपर से मदू डालते हैं इत के यह दिखेंज मदू Ultra यह देखिया आपकों कि गिर घृ का ख्षें उसके बाद हम क्या दालने बाद यह देखिए अभी हम मदु डालने के बाद यह देखिए उसका मदु यहाप आपको गिरावाद दिख रहा है होगे यहाप यहाप अगर यहाप अपना थम्ब रखेंगे इस अवले थोड़ा सा पाठ लेकर तो वह पीड़ते मुद्र दिखाएगा जैसे अवले अगर आप डिप करोगे पाने के अंदर तो डिप हो जाएगा वह सिंक हो जाएगा वह फ्लोट नहीं करेगा अधा सर्फेस इड विल सिंक अड़ बॉटम तो यानि कि यह सब जो परिख्षाएं बताएं ती अवले एक्स्पेंड करते समय तो यह सब यहां पर आप चेक कर सकते हैं कि वेदर अवर अवले इस प्रिपेर्ड फुली और नॉट अभी दगए रसपंचक बढ़ा है कि चोनपास का अवले बना हुआ है एक कौन से रस चाए इसकी वीरे क्या है इसकी विपाक क्या होती है और यह कहां पर यह किन दोशों का शमन करता है यह इसको दिखने के लिए रस पंचक जाना दूरूर He is का रश होता है मधुर रश का अमलर रस परधान होता है मधुर रश की इसमें शक्क्रडाला आम लरस डाला हुआ है इसलिए कि इसमें बहुत सारे हलबल ड्रक्स डाले हुए यह जो चपके पॉप करेगा गुटी की प्रॉंप माशन Kotum प्रोपर्टीज अधिये यह जिरने की वह लूस करेगा यानि कि उसको क्या करेगा कि भॉटी में जानने के बाद कोई एंपल फिक्ट नहीं करने वाला कोई बॉडी में जाने के बाद गलानी आ है इस सब निर्माद करने वाला इती remove रटिक्षिक नहीं हो रहे हैं इती शीकते वीरेश हुआ il याही पित्यका शमन करेगा यह पित्यका शमनमींस जितने भी बड़ेशन मेंटाबॉलिजमंग हैpan पर हुआ है मेक्टापोलजम प्रॉपर नहीं हो रहा है कंवर्जन प्रॉपर नहीं हो रहा है बॉडी के अंदर इन सभी का वो गैटलेटिक फास्ट करने के लिए एनपोलिक रिएक्शन फास्ट करने के लिए जित्ते भी activity related to the metabolism related to the gastrointestinal tract इन सभी का ये प्रॉपर तरीके से नॉर्मल एक्टिविटी पे लाने के लिए शीर्त विरेका होना ज़रूरी होता है इसलिए चौनप्रास रिजिविलिटिक प्रॉपर्टी दिखाता है यानि कि आयो वृद्धिकर ये होता है मैं अभी फर्दर यूज की भी बात करूँगा इसका जो विपाक होता है नहीं टेस्ट आफ्टर डाजेशन जो होता है मदूर विपाक का होता है यानि कि मदूर विपाक का जो हमारे जो कट्टू विपाक का शुगर रखनों बद्द विड़ो बातलो लोगो जो स्लो काता है यह कट्टू विपाक लेता है स्वादो गुरू हो स्रिष्टमलो यानि कि इसके जो चौन प्रास खान लेने के बाद जो हमारे जो जो फीसिस क्या फिर जो हमारे जो यूरिन रहते हैं वो प्रॉपर टी एक प्रॉपर बे में एकस्पेल आउट होते हैं लेकिन यह पर वातिका करते हैं वह पिट्अ करते हैं हल्के से कफकी व्रिदी होती है मदुरस मदुल विपाक के वजह से लेकिन हमारा मल अच्षी तरीके नहीं कि निकल र है बहूरा मल निकलती यह करता है खिए इसलिए करता है क्योंकि उसमें मदूर विपाक हो दिये मदूर विपाक की होजिसे वह बौडी में सिस्टम अलो जैनि कि एक अच्छे तरीके से उसका फ्लो करवाता है वह इसका जो कर्म होता है मैंने बता है कि वाद़ पितने नाश्यों कोता है कफ की हलकी सी वृद्दी करत है क्योंकि इसके अंदर मदुर विपाक और मदुरा रती है जो नॉर्मली मदुर रस और मदुर विपाक मदुर एक स्निक्दिता की प्रॉपर्टी रहती है जो कि कफ के दोश की अंदर वो स्निक्दिता की प्रॉपर्टी रहती है डू टू दोनों गुड के समान की होने को जिसे एक महाँ पे व्रद्धी हो जाती है गुड की तो इसलिए महाँ पे एक दोश की व्रद्धी होना ज़रूरी रह है कि Pois ahead अभी हाँ पर नोट दिया वाय और कि इंपोर्टेटन आपको क्या-क्या वापन पर प्रीकॉसिल नहें सकते हैं और कि आफ्ट्र-क्मेशिन न अभले आपको अनी आद करना है आप अगर आप यहां पर जो अवरे कि जो ठीक कडिशिनी के फ़ला जो मठील यानिकी आटम जो बना हुआ है अगर आप हनी उसके अंदर जब आपका अवले अगर गरम रहेगा आप तभी अगर डाल दिया रहेंगे तो आपका अवले वो इतना प्रिजर्वेट नहीं हो पाएगा जितना ठंडे में अगर आप अब हनी को डालोगे ऑगे टूना प्रोपर्टी में फर्मकलोजिकल एक्षन में हेलफफुल होते हैं इसलिए प्रक्षिद्रवे थोड़े से यानि कि जब वो गरम रहते तभी डाला जाता है ज्यादा गरम डालेंगे तो इसेंशल वह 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 इवापरेट हो जाते हैं एंड टू प्रोटेक्ट फॉम स्टी प्रिपेंड मटेरियल एड़ बॉटम आप वेशल हम इसलिए घी को डालते हैं ओके इंडिकेशन नहीं करते हैं इसलिए जिटने भी बॉडि सेल्स यानि कि बॉडि में जितने हमारे पास सेल्स होते हैं उन सभी सेल्स का एक उनके जो फंक्शन होता है नॉर्मल फंक्शन तो देता Кरवाता ही है उसके साथ साथ जो हमारा जो District the उनका रिमोबल करता बौड़ी के दुरू और क्या करता है बौड़ी के त्रवर रिमोबल के बाद न्यू टिशु की formation करता है इसलिए rejuvenating property दिखाता है यानि कि aging को delay करता है okay it has vitamin c कैसे करता है वो it has vitamin c यानि कि चोन प्रास के अंदर vitamin c रहता है and vitamin c responsible for the formation of collagen fiber जो हमारा जो skin रहता है skin की नीचे एक layer होता है उसके अंदर collagen fiber रहता है वो collagen fiber जो हो रहता है वो elasticity यानि कि elastic nature of skin के responsible रहता है वो collagen fiber वो collagen fiber vitamin c के वज़े से इसके निर्माड होती है और vitamin च्वन प्रास लेने को जैसे vitamin c मिलता है उससे collagen fiber के formation होती है और उसके जैसे हमारे elastic nature यानि कि skin की elasticity gain होती है और इसके इसे regenerative body regenerative property हमें दिखा जैता है इसे regenerative property में elastic nature का यह matter क्या होता है means जैसे कि आप देखते कि अगर कोई age person रहता है तो उसके जो skin की जो glow रहती है skin की जो elasticity रहती है वो पूरी चली चली जाती है तो elasticity maintain करवाता है इसलिए regenerative property चौन प्रास दिखाता है ओके इसका next function है कि वो COPD निए chronic obstructive pulmonary disease में इसका use करते हैं यह क्या होता है यह यह होता है कि जितने भी respiratory symptoms होते हैं वो COPD के अंदर गताते हैं जितने भी मतलब COPD के अंदर bronchial asthma का मिलनी आता है bronchial asthma क्या होता है यह यहां पर चाट के थूर आपको दिखेगा bronchial asthma क्या होता है तो chronic obstructive pulmonary syndrome को ही हम क्या बोलते हैं syndrome बोलो या फिर disease बोलो ओके तो syndrome collection of disease syndrome बोलते हैं तो collagen fiber decreases in lungs यानि कि जितने भी जो tissue रहते हैं lungs के अंदर यानि कि उनका क्या रहते हैं कि further वो relax और contract relaxed contract होते हैं तो जो tissue रहते हैं तो उनके अंदर collagen fiber का होना ज़रूरी होता है तो यह collagen fiber जो रहता है वह चोन प्रास के थुरूह में मिलता है the elasticity of bronchi and alveoli is lost in COPD and oxygen carrying capacity get decreases person get take forcefully inhalation तो elasticity reduce होने को जैसे bronchial में और alveoli में reduce होने को जैसे oxygen carrying capacity महाँ पे कम हो जाती है जो हमारा alveoli ही proper तरीके से swall या फिर sorry अगर वह carbon dioxide को normally जो रहता है कि oxygen हम intake करते हैं यह oxygen जो inhale करते हैं inhale करने के बाद हो जो हमारा alveoli रहता है वह फूलता है unfoolने के बाद हम हमारा जो chest region रहता है थोड़ा सा elevate दिखता है तो alveoli ही जब पूलेगा alveoli के अंदर alveoli के अंदर ही हम हमारा जो air जा रहा है oxygen जा रहा है अगर वही हमारा प्रॉपर तरीके से जाएगा और वह तो तो यह पर ट्रांसफ़र रहा है यानि कि diffusion का carbon dioxide का alveoli के अंदर आना और oxygen का blood capillary के अंदर जाना यह दोनों activity नहीं हो पाएगा इसलिए person को oxygen carrying capacity यानि कि वह oxygen का intake कम कर पाता है इसलिए इसलिए बॉड़ी प्रॉपर अमांट ऑफ oxygen महां पर फॉर्स फुली इनिलेशन करता है इसलिए में चॉन प्रास ठीक हो ठीक करवाता है यानि कि कोलेजन फाइबर जो लंक्स के जो टीशू रहते हैं उनको कोलेजन फाइबर देता है और दूटो डाट वह प्रॉपर अपना मुवमेंट कर रहते हैं ब्रॉंकाय का जो ब्रॉंकाय ब्रॉंकियोल्स जितने भी रहते हैं रहते हैं वह आपके उनका मुवमेंट करवाने के जैसे विट्योपीडी में और अब्स्ट्रक्टिव पल्मर्री डिसीज में यह अस्तमा में यह सब्सक्राइब करता है ओके यह तो थर्ड इंडिकेशन ने वरक इन प्राणभाई स्त्रोतस प्राणभाई स्त्रोतस वही मैंने बताई कि जितने भी रिस्प्रेट्री लाइक के वरनfront प्रषाधन송 के अगर हमारे जो जो होता है अगर हमपर फॉचू का रहता है तो उसमें हम और न प्रषाधनर नहीं चौनप्रास का यूज स्करते हैं पॉन अनुलोमनम की ग्यास बना हुआ है यह पॉन जैसे की पांच टैप पे हमारे यहां पर वात दोश्य जो रहता है जो रिस्पोंसबल पूरे बॉड़ी के मुवमेंट के लिए रिस्पोंसबल होता है वह पांच वायों में डिवाइड हो रहता है प्राणवायों प्राणवायों रहता है वह ऊक्सिएन को बाहर निकल लगले रिस्पोंस 8 ED Aisy. A जो यह पांच वायों बाहर निकल ले से जुटे वह उपर की तरफ आते हैं तो यने की उनका अनुल्म करते हैं तो नहीं को प्लोबू है तो हम एकसे यो करने के लिए सबिस्ट करते हैं तुजIR upon ऐसले क्या करते हैं हम क्याकरते हैं उसको दि सों君 करते हैं डि करते हैं ठिए प्रोसेस होती है बॉडी के अंदर उसके जिसे त्रू एक फ्री रेडिकल बाहर निकलता है जो कि क्या करता है वह सेल्स को डेटीबी कर सकता है यह उन पास रहता है उन सभी फ्रेडिकल को वह किल कर देता है उसके बाद अंग बला नाम और गुड ग्रोथ अंग बला नाम पेड़ेटी क्याने की चिल्डर्स को देते हैं हम अना मयम यह इम्मिरिटी बूस्ट करता है अंदर बॉडी के अंदर आयो प्रकर्शनम मीस हमारे जो प्रॉपर फंक्शन आफ जो इंद्रिय रहती है ग्यान इ इंड्यूस करता है अट्रेक्शन ट्वर्ज यूर पार्टनर वह इंड्यूस करता होगे तो बे आफ वर्किंग अल्टिमेटली इसके तरीके कैसे किया इसने काम अपना कोलेजन फाइबर इसने इंड्यूस किया तभी जाके इसका हेलफुल इफेक्ट दिखा या फिर इसन कोलेजन फाइबर इंसाइड़ स्कीन लियर उसके बाद एंटिड्यूस होता है यानि कि ऑक्सिडेटिव स्टेस रिमूबर होता है जो कि फिर डेट कर जाकते हैं या फिर सेल्स के फंक्शन को हैंपरिंग करते हैं एजिंग अगनी प्रदीपकर होते हैं यानिकि अगनी प्रॉपर इंड्यूस या फिर इन्हांस करता है डाजिशन फूट को कि यहां पर जो मातरा जो बताएगे थी कि डिपेंड टू परसन टू परसन वह कितना इंटेक कर सकता है तो ट्वेल्ट टू ट्वेंटिफाइग ग्राम एकॉडिन शारंगतर बताएगा लेकिन कुछ के कोडिंग हमारे जो है पाउकिलो लेना चाहिए ऐसा बोला जाते है कि तू फिप्टी ग्राम हमारा एक बेट होना चाहिए लेकिने यह तो बहुत ही ज्यादा हो गया नॉर्मल लाइंग्वेज में इतना अफोडेबल ही नहीं कि एट टाइम ओर टू फिप्टी ग्राम हो है कर सेखें तो उन्होंने अपने ऐस पिए एंशेंट टाइम उन्होंने बता तकी टू फिप्टी ग्राम लेना चाहिए लेकिन छारंदर जो की लगोटरी के अंदर आते हैं जो की अभी मॉडन रिसेंट ली के यह राइटर है तो उन्होंने ट्वेल टू टूंटी फैंट एक कर्ष अप्रोक्सिमेटली उन्होंने बताया है इसका अनुपान है शीर तो अनुपान चनपास अवले लेने के बाद आप दूद ले सकते हैं या फिर अलांग भीत ले सकते हैं इसका सेवन काल पता है कि आप जब मॉर्निंग में जब आप उठते हैं यानि कि अर्ली मॉर्निंग में बिटाउट इटिंग आप इनी फूड यानि कि अनन्न भक्त अनन्न यानि कि अन्न नहीं लिया हुआ वह वक्त या फिर जल्ली उठावा अर्ली मॉर्निंग में का टाइमिंग होता है सेमन का लोगे हैं तो देट इस अल अबाउट दे चमन प्रास नाउ वी विल सी हीर दो वासा अवले के लिए स्लोप में नहीं दिखा था कि यह भी शॉट में हम देखेंगे वासा अवले यह भी एक अवले बना हुआ है यह थिक आइटम बना हुआ है ज यह अस्वाद ने यह वर्ट से से बना हुआ है मैंने अल्टिमेटली वह बता है दे स्टाटिंग में तो बना के वासा स्वरस एक प्रस्तम सिताम अस्टपल उन्मितम सर्पिशो दूइपलम दत्वा पिपलितम दूइपलम तथा पचेत लेहत्तों आयाते शीते मधूपल स्टपु य के बात किता यह अ मिक वर्ट कर दो लेना ऐए वह बनाने के लिए अलग तरी के बता है वासा पूट पाक है कि आप इनके पति जो रहते shaan ढही निकलते हैं तो अचके विडियो बता आया है तो सेप्रेट विडियो बताई है आप वह पर पत़ देख सकते वृस अब्सक्रत करने के बाद उसमें से रस निकलता है तो वह रस तो वह हमें ऐक प्रश्ट लेना है एक प्रस कितना होता है में नेक्स स्लाइड में मैंने बताया है शीता मींज चक्कर बिटाउट एडिंग एनी शुगर और स्वीट सब्स्टेंस हमारा अवले प्रिपेर नहीं होता है तो वह आठ पल लेना है सरपी यानि कि घी गो घृत यह लेना है दो पल दत्वा उतना ले की जो बना है वह दो पल लेना ये प्रक्शिब द्रवह अजना लेना है पचेत लिहत्तों मायते और प्रेजरवेटस बढ़ाने के लिए मदु एड़ करना है कितना आट पल दोhakे इसे इंग्स कंड में देखते हैंने क्या क्या लेना है श्रक राव मीन्स 10 पल लेना है इसको कैसे बनाते हैं और भी मज़ुत तो अगर आप बना लिये हैं तो इसका बनाने के जो वेर रता है वासा लेना है as per the condition as per mentioned quantity आप उतना ले उसके बाद आपको Ghi डालना है फिर्ट comport फेल आपको stris घी डालना है जब लक्किफा होकके जब और उसके अंदर आपको सॉर्ट डालना है शॉर्ट डालने के चास्नी बनाने की जरुवत तो नहीं है यह जा रहे जहांरे ब Kruno हम आखेद पर खक्राएक को अब टूसिवाकर कर देना है और यह से नसे नियुक्त सब्सक्राइब बनता तब तक उसे हमें continue mild flame भग देना है रखने के बाद हमें क्या करना है पिपली यड़कर ना है पिपली जब तक वो थिक नहीं बनता जब तक वो एक पूरा जितना हमने स्वर्श जितना लिया है वो स्वर्श अगर नहीं बन जाता है तब तक हमें क्या करना है उसको continue stir करना है continue mild flame पर रखना है continue उसको flame पर रखना है उसके बाद हमें जैसी थिक जैसे ही वो एक थोड़ा सा थिक consistency गेन करता है उसके हम पिपली ऐसा प्रक्षिव द्रभ आड़ कर देंगे थोड़ा सा कूल होने के बाद पिपल और लिए पार्फ आड़ कर देंगे तो मैंने 44 अवले में फुली डीटेल तरीका से मेंने बता है वास वले में एक गो थुरु में फास्ट पास में गो थुरु कर रहा हो के मात्रा में ने बता है 6-12 एका मात्रा उसकी होती है अनुपान छीर यह फिर जले सकते है यानि कि छीर मतलब दही चीर मतलब जो धुद होए यानि कि जो हमारा जो normally मैंने बता था कि गोदुग्ध जो रहता है गोदुग्ध मैंने चोन पस अवले के लिए बता था कि वासा अनुपान यह रहता है कि अनुपान आप अवले लेने के बाद ले या फिर अनुपान अवले लेते समय ले या फिर लेने के बाद ले ओके तो दो इसके वे रहते हैं आप कभी भी ले सकते हैं ऐसपर यह requirement तो इसका जो यूज़ करते की अधी और मेरी respiratory problem जितने रहते हैं में इसका यूज़ करते हैं और सब्सकी एक-वर इसका यूज़ करते की इसका रख्ते-पित्तन में यूज़ करते यानि कि एक हलका सा कहीं तो टैसनम को सिस्टम का होता है वह हमकड्र यहां पर इसको ठीक करने के लिए में वहासा अवफ्लेका यूह करते हैं यहीं ब्लीदिक डिसोर्डर में वहासा अव्लेका यूह करते हैं तो कास्वाश एंड रख्ट पित्रस का ब्लीड डूस अडर है ओके तेट इस अल अबाउट डैट कि अब कि